Salim Durrani भारतीय क्रिकेट टीम का एक ऐसा सितारा जो बड़े बड़े छक्के मारने के लिए मशहूर हुआ करता था, लेकिन आज सुबह उनका निधन हो चुका है। जी हां, 88 साल की उम्र में Salim Durrani ने भारतीय क्रिकेट टीम और क्रिकेट जगत को और इस दुनिया को अलविदा कह दिया है। जी हां, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Salim Durrani के बारे में। वैसे हम सब उन्हें नाम से तो जानते हैं, लेकिन हम सब उन्होंने क्या-क्या किया है उसको लगभग भूल चुके हैं। तो मैं Salim Durrani के क्रिकेट करियर के बारे में आप सभी को बताऊंगा और वो किन-किन चीजों के लिए मशहूर थे उसके बारे में भी इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सबसे पहले उनके शुरुआती करियर की बात करें तो Salim Durrani ने साल 1960 में भारतीय क्रिकेट के लिए डेब्यू किया था। जी हाँ, 1960 में उन्होंने इंडिया के लिए डेब्यू किया और उनकी डेब्यू सीरीज पर ही Salim Durrani ने विकेट और रनों की ढेर सारी भरमार लगा दी थी। जी हाँ, Salim Durrani ने 1961-1962 के दौरे पर इंग्लैंड की टीम को हराने में बहुत ही ज्यादा अहम भूमिका निभाई थी। दो टेस्ट मुकाबले, चेन्नई टेस्ट मुकाबला और कैलकाटा टेस्ट मुकाबले में उन्होंने अकेले ही इंग्लैंड की टीम की कमर तोड़ दी थी। जी हाँ, उन्होंने चेन्नई टेस्ट में 8 विकेट लिए थे और कैलकाटा टेस्ट में 10 विकेट लिए थे। लेकिन Salim Durrani के थोड़े से और पहले करियर की बात करें तो Salim Durrani इंडिया खेलने से पहले डोमेस्टिक क्रिकेट खेलते थे और उन्होंने 3 डोमेस्टिक टीमों के साथ क्रिकेट खेला है। उन्होंने सौराष्ट्र के साथ डोमेस्टिक क्रिकेट खेला था, उसके बाद उन्होंने गुजरात के लिए डोमेस्टिक क्रिकेट खेला एंड then उसके बाद आखिर में उन्होंने राजस्थान के लिए क्रिकेट खेला था। लेकिन Salim Durrani के बारे में एक रोचक बात यह है कि वो जब मन करता था तब छक्के लगाते थे और ऑन फैंस की डिमांड पर Salim Durrani छक्के लगाने में माहिर थे और वो बॉलर को भी पहले बोल देते थे कि भाई मैं तुम्हारी इस गेंद पर छक्का मारने जा रहा हूं और इस डायरेक्शन में छक्का मारूंगा, और वो उसी डायरेक्शन में छक्का मारते थे, चाहे वो लॉन्ग ऑन हो, लॉन्ग ऑफ हो, मिड विकेट हो या कोई भी दिशा हो, वो बॉलर को पहले ही बता देते थे कि यहां पर भाई छक्का मारने वाला हूं मैं। तो ऐसे थे हमारे Salim Durrani और वो पहले भारतीय क्रिकेटर थे जिन्होंने अर्जुन अवार्ड भी जीता था। जी हाँ, Salim Durrani पहले क्रिकेटर थे जिन्हें अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया था और उसके बाद न जाने कितने क्रिकेटर्स को अर्जुन अवार्ड दिया गया है। साथ ही साथ उनके क्रिकेट करियर पर नजर डालें तो Salim Durrani ने भारत के लिए 1960 से लेकर 1973 तक क्रिकेट खेला। इस बीच उन्होंने 29 टेस्ट मुकाबले खेले थे और इन 29 टेस्ट मुकाबलों में उन्होंने लगभग 1200 रन बनाए थे। इस बीच उनके बल्ले से एक शतक भी निकला और 7 अर्धशतक भी निकले थे। वहीं Salim Durrani ऑलराउंडर थे, वो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स किया करते थे, तो उन्होंने 29 टेस्ट मुकाबलों में 75 विकेट्स भी लिए और कई बार उन्होंने अपनी गेंदबाजी के दम पर भारतीय टीम को मुकाबले भी जिताए थे। वहीं Salim Durrani अपने दौर के सबसे बड़े सुपरस्टार्स में से एक थे और उन्हें बहुत हैंडसम बोला जाता था। Salim Durrani को हैंडसम और स्मार्टेस्ट क्रिकेटर बोला जाता था और उनको कई सारे फिल्मों के भी ऑफर आते थे और उन्होंने साल 1973 में चरित्र नाम की फिल्म में काम किया था जो परवीन बाबी के साथ हुई थी। तो Salim Durrani का क्रिकेट से तो नाता रहा ही था, उन्होंने फिल्म जगत में भी अपना हाथ आजमाया था। तो ऐसे थे Salim Durrani और ये कुछ रोचक कहानियां थी Salim Durrani के बारे में। आज उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया है, लेकिन Salim Durrani को हम कभी नहीं भूल पाएंगे जो काम उन्होंने भारतीय क्रिकेट के लिए किया है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Salim Durrani के बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट में अपनी राय जरूर रखें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और Sportsyaari चैनल को अपना प्यार ऐसे ही देते रहिएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।